दोस्तों जैहिन। आज जानेंगे कि जो हमारा GP Koon Kraser होता है, prettier जब हम इसको प्लांट मेरान करते हैं, जब हम प्लांड में चलाते हैं तो आंदा लुद्फर ठाथे हैं, यानि कि इसमें अंदा लुद्फर भी तुड करती है लेकिन एक समय ऐसा आता है कि इससे production भी हमारा कम हो जाता है और plus में एक और काम हो जाता है कि इसका जो quality होता है जो quality होता है वो quality भी धंका नहीं निकलता है तो ऐसा तब होता है जब हमारा जो cool cavity होता है यानि कि जो हमारा cool mental होता है अब इस type देखे होंगे जो हमारा cool mental होता है और एक side में इस type से लगा होता है हमारा cool cave ठीक है इस दूनों जब घिस जाता है तो हमारा जो production है कम हो जाता है उतना माल नहीं खाता ये और उस समय जो हमार हमारा जो मेट्रियल का जो क्वालिटी होता है वो खराबाने लगता है तो हम कैसे पता करें कि हमारा जो कून मेंटल है अब खतम हो गया है यानि क्या भी यह प्रोडक्शन लाइक नहीं है और कितना एमेम तक हम उसको चला सकते हैं चाहे आप किसी भी कंपनी का बात करें और किसे बाद हम ऎसका जो लाइनर है कोन का लाइनर है उस लाइनर को हम और को हैंग तो दोनों कों बदल देते हैं वीड़ीओ कर दी है भी सakukan सब्सक्राइब करों किसी टैप की विडियो मैं हमें साब बनाता रहता हूं तो इसमें ज्यादा कुछ आपको नहीं करना है आपने देखा होगा कि GP जो कौन क्रेसर होता है यहाँ पर और जब यहाँ पर हमारा एक चिकनेट होता है आपने देखा होगा कि जो महरा मेंड़ है मेंडल को ऊपर एक चेक्नाट कसा होता है इससे जो हमारा लाइन रहे जो यहेड का जो लाइनर है उस लाइनर को jay उपर की और आने नहीं तता है और इसमें हम बेकिंग कंपाॉंच से चाम करते हैं क्यों है कर दे स्टार्ट करने के बाद याने के पावर पैक को आपको स्टार्ट करना है और मेंटल को अप करना है ठीक है अप करना है और अब तब तक करना है जब तक कि ये इसमें सटना जाए ठीक है एक साइड में आपको चिपकेगा एक साइड में खाली रहता है क्योंकि वह उतना एक से एकी साइड में वो शिपकता है क्योंकि eccentric boost के साथ में लगा रहता है तो एक साइड में कहीं भी शिपक जाएगा तब आपको क्या करना है तब आपको एक या तो एल्मूनियम का रोड लेना है पतला सा दूसरा आप ले सकते हैं inch tape ले सकते हैं या फिर कुछ ऐसा चीज लेंगे जो इस जगा को नाप दे यानि कि यह top bearing है और top bearing और यहां जो हमारा चेकनेट है, चेकनेट के तेखिए आप चेकनेट के जो दूरी है यह दूरी को आपको नापना है ठीक है और नापने के बाद हम देखेंगे कि हमारा कितना MM बच गिया है। हर 2-4 दिन पर आपको, जब आपको मालुम चले कहाँ इतना दिन हमारा प्लांट चल गिया है, कैसा पत्थर है, हाड है, सौप्ट है, उसी साब से आपको एचीज पता होता है, कि हमारा mentor कितना बचा हुआ है तो हम यहाँ पर नापेंगे और नापेंगे देखेंगे कि हमारा कितना mm तक बचा हुआ है ठीक अगर नया आपका mentor है तो उस समय आपको 600 से लेके सारे 600 और किसी किसी में 700 mm तक का आपको मिलेगा यहाँ पर बचाप मेझर करेंगे तो यह करता है कि किस टाइप कांपनी है यान कौंशा कंपनी है और हरे कंपनी का कुछ नकुछ आपको डिफरेंस मिलेगा ऊसमे मन ना एकडम एक जैक नहीं मिलेगा लेकिन हम आईसा आपको रेशियो बताने वाले हैं कि उस रेशियो में लगबख किसी का भी मेंटल आप चेंज करेंगे तो दिक्कत नहीं है तो ज्यादा तर्में आप देखेंगे तो इसको आपको चलाना है कब तक इसको आपको लास्ट चलाना है यदि आप यहां पर नापते हैं और हमारा 35 mm यदि आपको गैप मिलता है तो आप समय लिजिए कि आपका मेंटल चेंज करने के अवस्था में लास्ट कंडिशन में आ गया है ठीक है अब आपको बता रहा हूं कि यह लास्ट कंडिशन तो है ही यह लेकिन लोग इसको कहां तक चलाते हैं इसका 35 mm तक हो गया तो आपको दलडबे चेंज कर देना है यदि आप नहीं चेंज करते हैं बहुत लोग 30 mm पर भी इसको चेंज करता है है बहुत लोग क्या करता है कि 25 mm तक भी ले जाता है और इस सब जो कंडिशन है आपको ये बोड़ी को घिस सकता है ठीक है तो आपको रिस्क नहीं उठाना चाहिए क्योंकि पता चला कि आपने 5 mm के चक्कर में बोड़ी घिस दिया इधर बेरिंग मार खा गया ठीक हो प्रोडक्शन तो उतना आएगा नहीं तो आपक क्या करना है कि आपको 35 mm पर ही आपको कौन केविटी और जो कौन का जो मेंडल है यानि कि ये कौन केविटी कौन केव बहुत लोग कौन क्यू बोलता इसको ठीक है ये इसको दोनों को आपको चेंज कर देना है कितना 35 mm पर ठीक है आपको चलाना है तो 30 mm तक भी चलाता है ल क्या कर सकता है को तुर्श भाव दमेज भी कर सकता है। तो हम् cases रात करता हुए आपको सुमझ में आ गया होगा किذ हमें कितना एक मेंटल को श्चेंज करना है। लाश्ट हमें कितना एविम तक चलाना है तो वीडियो पसंद है तो वीडियो के लाइक शेर और कमेंट जरू कीजिएगा चले फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जयेंद